हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद है अच्छे ही होंगे चलिए आज हम आपको अपने छोटी से गाउं में छोटी से मंदिर में गुमाने के लिए ले चलते हैं हमारी साथ सारी हमारी फ्रेंड भी जा रहे हैं साथ में गुमने के लिए साथ में बहुत अच्छा लग रहा है घुनने में देखें दोस्तों हम आगें अपने गाव के छोटे से मंदिर में यहाँ पे काफी भील्ड जमा है काफी लोग आए हुए है दूर दूर से मंदिर भी बहुत बहतरी बहुत ही खुबसूरत तरीके से सजाया गया है काफी लोग है बहुत अच्छा लग रहा है यह हमारी फ्रेंड है काफी लोग है देखिए दोस्तों ये मंदिर का पीछे का साइड है पीछे इधर गाओं बसा हुआ है चारों तरफ लोग ही दिखाई दे रहे हैं कि यह रहा हमारे मंदिर का गेट यहां पे हम खड़े हुए हैं कि सारे लोग बहुत सारे दिखाई दे रहें यहां पे भी यह रहा मंदिर का गेट है देखे दोस्तों सीव जी की बरात आ रहे हैं बरात में बहुत सारे भूत बैताल राक्षास सारे भगवान भी है साथ में बहुत सारे लोग भी है यह रहा सीव जी का रत जो आ गया है मंदिर पे यह हमारी सीव जी है इनका रत बहुत ही खुबसूरत तरह से सजाया गया है बहुत ही खुबसूरत लग रहा है बरात में बहुत सारे लोग भी दिखाई दे रहे हैं बहुत सारे लोग भी आए हुए हैं दूर दूर से यहां पे आए हुए लोग सीव जी का बीवाह देखने के लिए काफी अच्छा लग रहा है कि बरत में लोग नाच भी रहें देखिए यहां पर बहुत सार है कि बरत में लोग रहें लोग रहें लोग रहें लोग रहा है कि बरत में लोग रहें लोग रहें लोग रहा है चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं सीव जी की बिवाह देखने के लिए यह हमारे सीव जी है जो रत पर बैठे हुए थे यहां पर बैठे हुए हैं आकर यहां भी बहुत सारे लोग दिखाई दे रहे हैं काफी लोग आये हुए हैं विवाह देखने के लिए सीव जी आ गए है अब माता पारवती का इंतजार है सारे लोग माता पारवती का इंतजार करें कब जैमाल होगा कि अो अ पारवती का इंतब बहुत guy बहुत कि अ को अ मतारवती को अ बारवती का इंतब धंग देखें दोस्तों माता पारबती अब आ गई है अब सिव जी का जैमाल होगा देखें दोस्तों माता पारबती अब सिव जी का जैमाल हो रहा है सारे लोग ताली बजा रहे हैं काफी अच्छा लग रहा है ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखिए और खूश रहिएगा बाई बाई